डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, शिवाजी एक मराठा सम्राट थे। उन्होंने अपने समय में मुगलों से लोहा लिए, मुगलों से लगातार लड़े और उन्हें परास्त भी किए। तो आइए हम लोग आज इस चैप्टर में शिवाजी के बारे में एक पोएम दिया हुआ है, उसको पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं कौन सा चैप्टर है। ये चैप्टर 8 है, ये Class 5 का हिंदी बुक है और इस चैप्टर का नाम है भूषण की वाणी। तो भूषण एक कवि हैं, एक महान कवि हैं, वीर रस के कवि हैं और इनका नायक हैं शिवाजी। ये उन पे अपनी कविताएं लिखते हैं, जैसे कि तुलसीदास श्री राम के भक्त हैं और उन पे अपनी कविताएं लिखते हैं। उसी तरह से भूषण कवि जो हैं वो शिवाजी पे कविताएं लिखे हैं। तो आइए हम लोग इस कविता को पढ़ते हैं और इसे समझते हैं क्या कह रहा है इसमें। गरुड़ को दावा सदा नाग के समूह पर, दावा नाग जुह पर सिंह सरताज को। गरुड़ का अधिकार हमेशा सांपों के समूह पर होता है, हाथियों के समूह पर हमेशा पशुराज सिंह का अधिकार होता है। दावा पुरहुत को पहाड़न के कूल पर, पछिन के गोल पर दावा सदाबाज को। इंद्र का अधिकार हमेशा पहाड़ों के समूह पर होता है, पक्षियों के झुंड पर अधिकार हमेशा बाज का होता है। भूषण अखंड नवखंड महिमंडल में, तम पर दावा रवि किरण समाज को। भूषण का अधिकार पृथ्वी के नौखंड भारत पर है, जिस प्रकार अंधेरे पर हमेशा सूर्य के किरण का अधिकार होता है। पूरब पछा देश दक्षिण ते उत्तर लो, जहां पातशाही तहां दावा शिवराज को। देश के पूरब से पश्चिम और दक्षिण से उत्तर तक जहां तक मुगल बादशाह का अधिकार था वहां तक शिवाजी का अधिकार है। इसके आगे देखते हैं। वेद राखे विदित पुराण राखे सारयुत, राम नाम राखियो अति रसना सुघरमय। कवि भूषण कहते हैं, प्रसिद्ध वेदों की रक्षा की, अर्थपूर्ण शास्त्रों की रक्षा की, अपनी सुंदर वाणी में राम नाम को बसाकर राम की प्रतिष्ठा बचाई आपने। आपने मैं यहाँ पे दिया हुआ है, मैं से उनके बारे में कहा गया है, शिवाजी के बारे में यहाँ कहा गया है कि उन्होंने वेदों की रक्षा की है, उन्होंने पुराणों की रक्षा की है, तो उनके बारे में कहा जा रहा है। राम नाम की रक्षा की है। हिंदून की चोटी रोटी राखी सिपाहिन की, कांधे में जनेऊ राखियो माला राखी घर में। हिंदुओं के हिंदुत्व की रक्षा की, सिपाहियों की रोजी रोटी बचाई, कंधे में जनेऊ की रक्षा की और गले में माला की रक्षा की आपने। शिवाजी को यहाँ पे कहा जा रहा है मैं में। मिडी राखे मुगल मरोड़ी राखे पातशाह, बैरी पिसी राखे वरदान राखियो कर मैं। मुगलों को मसल दिया, बादशाह औरंगजेब को युद्ध में परेशान कर दिया, शत्रुओं को पराजित किया, जैसे आपके हाथों में कोई वरदान प्राप्त हो। राजन को हद राखी तेग बल शिवराज, देव राखे देवल सौधर्म राखियो घर में। तलवार की शक्ति से राजाओं को सीमा में रखा, मंदिरों में देवताओं की प्रतिष्ठा की रक्षा की, हर घर में आपने धर्म की रक्षा की।
इस तरह से यहाँ पे शिवाजी की प्रशंसा में यह कविता लिखी गई है और वाकई में शिवाजी ऐसे थे, इसीलिए इन्होंने इनके बारे में लिखा है। कवि भूषण के बारे में इसके पिछले चैप्टर, चैप्टर सेवन में दिया हुआ है, वहाँ पे आप इस कवि के बारे में आप पढ़कर उनके बारे में जान सकते हैं। तो आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे हिंदी शब्दों के मीनिंग दिए हुए हैं, क्योंकि पोएम जो होता है कविता में साधारण वर्ड्स यूज नहीं किए जाते हैं, इसीलिए उसके मीनिंग दिए हुए हैं। यहाँ पे आप इसको पढ़कर इस कविता को लगभग लगभग समझ सकते हैं, ज़्यादातर आपको समझ में आ जाएगा और इसको आप याद कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू में एक्चुअली यहाँ कोई क्वेश्चन दिया हुआ नहीं है, यहाँ पे पर्यायवाची शब्द दिया हुआ है, जिसे रवि को कई नाम से जाना जाता है इस तरह से। तो हिंदी में ये सब शब्द जानना काफ़ी आवश्यक होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री में पंक्तियों को पूरा करें, तो यहाँ पे भरने के लिए कहा गया है, तो इसको आप पोएम को देखकर भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर जो कि इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है इसमें, तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर एट का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री में पंक्ति को पूरा करें, यहाँ पे भरने के लिए दिया गया है। तो यहाँ जो ब्लैक कलर में दिया हुआ है ये सब खाली जगह पे जो भराने वाले शब्द हैं वो लिखा हुआ है, जैसे गरुड़ हो गया, नाग के समूह पर, ये सब ब्लैंक में भर जाएगा। और क्वेश्चन नंबर फोर में सोचें और बताएं जो क्वेश्चन आंसर यहाँ पे है। सांपों पर किसका दावा चलता है या कौन झपट्टा मारता है? सांपों पर हमेशा गरुड़ का दावा चलता है। हाथियों पर कौन प्रहार करने का साहस रखता है? तो हाथियों पर पशुराज सिंह प्रहार करने का साहस रखता है। बाज किन पर झपट्टा मारता है? बाज पक्षियों के समूह पर झपट्टा मारता है। सूर्य की किरणें किस पर दावा करती हैं? सूर्य की किरणें अंधेरे पर दावा करती हैं। शिवाजी का दावा कहाँ से कहाँ तक है? जहाँ तक मुगल बादशाह का शासन था वहाँ तक शिवाजी का दावा है। वेद और पुराण को रखने का क्या अर्थ है? वेद और पुराण को रखने का अर्थ है वेद और पुराण की प्रतिष्ठा बचाना। सुंदरवाणी में राम नाम रखने का क्या अर्थ है? सुंदरवाणी में राम नाम रखने का अर्थ है राम की प्रतिष्ठा बचाना। हिंदुओं की चोटी रखने का अर्थ समझाएं। हिंदुओं की चोटी रखने का अर्थ है हिंदुओं की प्रतिष्ठा बचाना। उन्होंने मंदिरों की रक्षा कैसे की? उन्होंने देवताओं की प्रतिष्ठा बचाकर मंदिरों की रक्षा की। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिल रहा है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।